पूर्व केंद्रीय मंत्री कांतिलाल भूरिया के बयान पर मध्य प्रदेश की राजनीति गर्मा गई और इसी बीच कांग्रेस नेता पीसी शर्मा ने इस बयान का समर्थन करते हुए कहा, कांतिलाल भूरिया कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं और उन्हें जानकारी मिली होगी, इसी वजह से उन्होंने ऐसा कहा है। इस मामले पर पीसी शर्मा से बात की हमारे सहयोगी शुभम गुप्ता ने।
भारतीय जनता पार्टी पूरे प्रदेश में राम मंदिर को लेकर चंदा इकट्ठा कर रही है और इसी को लेकर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कांतिलाल भूरिया का एक बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि बीजेपी के कार्यकर्ता सुबह चंदा लेते हैं और उसी चंदे की शाम को शराब पीते हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पीसी शर्मा जी हमारे साथ हैं। सर, इस बयान से कितना इत्तेफाक रखते हैं?
देखिए, कांतिलाल भूरिया जी बड़े वरिष्ठ कांग्रेस नेता हैं, केंद्रीय मंत्री रहे, अध्यक्ष रहे। निश्चित तौर पर उन्होंने झाबुआ में कुछ ऐसा देखा होगा कि चंदा लेकर भारतीय जनता पार्टी के लोग शराब पी रहे हों और इस तरह के कहीं कहीं उनकी नज़र में आया होगा। और दूसरा, लक्ष्मण सिंह जी ने भी कहा, जो विधायक और सांसद रहे हैं और बीजेपी से भी सांसद रहे हैं, कि ये जो पैसा इकट्ठा करता है चंदा, ये तो ये इससे पंचायत और नगर पालिका चुनाव लड़ाने में लगाते हैं। तो उन्होंने कहीं देखा होगा पहले, तब तो वो बोल रहे हैं, इसलिए बिल्कुल ऑथेंटिक है। और दूसरा, बीजेपी शराब के मामले तो वैसे ही ओपन है, कह रही घर घर पहुंचाएंगे, भले ही राशन नहीं मिले लेकिन शराब घर घर पहुंचाएंगे। तो मैं समझता हूं कि जब ये ऑनलाइन शराब को कर रहे हैं तो मेरा इनसे ही निवेदन है कि जब डिजिटल बजट आ गया, डिजिटल इंडिया है मोदी जी कहते हैं, तो ये पैसा जो राम मंदिर में देना है दान, तो डिजिटल क्यों नहीं हो रहा है? इसमें जो बैंक अकाउंट दे दिए वहाँ क्यों नहीं जमा? हमारा तो यही जन जागरण अभियान है कि पैसा राम, भगवान राम और भक्त के बीच में कोई बिचौलिया नहीं होना चाहिए, इसलिए डिजिटल दें, पेटीएम से दें और उसमें दें, लेकिन चंदा जब इकट्ठा होगा तो निश्चित तौर पर घपला होगा। और क्योंकि पहले भी हुआ है, निर्मोही अखाड़ा के जो संत हैं सीताराम जी, उन्होंने कहा कि 1400 करोड़ रुपए का इन्होंने आज तक कोई हिसाब नहीं दिया है, तो ये हिसाब भी नहीं देंगे, शराब वाला मामला भी होगा, नगर पालिका नगर चुनाव में भी खर्च होगा, इसलिए इस पर रोक लगे। और मैं तो कहूँगा राम मंदिर ट्रस्ट से कि वो रोक लगाए ये चंदेबाजी।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पीसी शर्मा, जो कि स्पष्ट रूप से लोगों से यही अपील कर रहे हैं, जब ऑनलाइन बजट आया है तो फिर घर घर जाकर चंदा इकट्ठा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे में कांग्रेस जन जागरण अभियान भी राम मंदिर को लेकर चला रही है कि अगर आपको चंदा देना है तो आप या तो बैंक में जाकर जो ट्रस्ट का अकाउंट है उसी में दे या फिर ऑनलाइन पेमेंट करें। वीडियो के साथ शुभम गुप्ता, News State, भोपाल।
प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा ने कांतिलाल भूरिया के उस बयान पर पलटवार किया जिसमें भूरिया ने कहा है कि राम मंदिर के नाम पर जो लोग सुबह चंदा इकट्ठा करते हैं वो लोग शाम को उसी पैसे से बैठकर शराब पीते हैं। रामेश्वर शर्मा ने कहा है कि कांतिलाल भूरिया की राजनीतिक वृद्धि रुक गई है। साथ ही उन्होंने कहा कि जो लोग बाबर जैसे कातिलों के तलवे चाटते हैं ऐसे लोग ही राम मंदिर के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि राम मंदिर के लिए समर्पण राशि सीधे अकाउंट में जाती है, बीजेपी का इस अभियान से कोई वास्ता नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी का कोई भी इसमें रोल नहीं है। संत समाज, विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और सब देश भर के हिंदू जनमानस अवध में राम मंदिर निर्माण के लिए अपनी आहुति दे रहे हैं, स्वेच्छा से समर्पण कर रहे हैं, कोई चंदा वसूली नहीं हो रहा। दिग्विजय सिंह जैसे घनघोर लीगी आदमी ने भी, कांतिलाल भूरिया जी जो आपके दिग्विजय सिंह जी राजनीतिक गुरु हैं, आप उनके इशारे पर बोलते हैं, करते हैं और उनके साथ रहते हैं, उनने भी मजबूरी में सही भगवान राम के भव्य मंदिर निर्माण के लिए राशि दी है।